सब्सक्राइब बनाएंगे जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं Пपस्राइब जैसे कभी आप स्क्रीन पर देखी रहे होगे तो इसी तरीके कि वीडियो बनाने से पहले अगर आप मेरी चैनल पर नाय हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि जब भी में कोई न्यूवीडियो रालो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो चले अब आज की वीडियो को सुरू करते तो इस तरही की वीडियो बने लिए आपको यहाँ पे तीन अलग-अलग फॉंट्स की और साथी मेरे दो अलग-अलग मटरियस की भी जरूत पड़ेगी तो उसको कैसे डाउंलोड करोंगे वो में आपको सबसे पहले बता देता तो जैसे आपके All Matrix के जो लिंक है उसवाले लिंक पर जैसे आप क्लिक करोगो तो यह वाला पेज ओपन हो जाएगा ठीक है तो यहां पर दिखें सब से पिर आपको मिलेगी It's Real Touch Friend मेरी website मिलेगी पहले number पर ही तो आपको इस वाणी website पे जाना है वेबसेट पे जाऊगे तो वहाँ पे आज की हमारी जू वीडियो है उसका जो थमलेल है उसे related एक post आपको मिल जाएगी तो उस वाले post में जाना है और वहां से आपको matrits को download कल लेना है अब दोस्तों direct अगर आप post में जाना चाहते हैं तो उसके लिए भी मैंने एक और matrits दिया होगा है all matrits 2 के नीचे जो link है उस वाले link पर जैसे click करोगे तो यह page open होगा वहां पर आपको एक post मिलेगी Crimson Divide Lyric Status Editing in Kindness ठीक है तो आपको उस वाली post को ढूणना है वैसे पहले दूसरे नमबर पर आपको वाली post मिल जाएगी तो सिधे उस वाली post पर जैसे वो लिंक पर आप क्लिक करोगे तो सिधे पोस्ट के अंदर ही जाओ अगर वहां से आपको सभी Materials आसाने से मिल जाएगे और अगर फिर भी आपको Materials को डाउनलोड करना में कोई भी दिक्कत होती है तो उसका में एक अलग से वीडियो भी बनाया है Materials को कैसे डाउनलोड करना है तो उसवाले वीडियो को देख लिए उसके बाद आपको कोई भी परसानी नहीं होगी तो Materials को डाउनलोड करने के बाद आपको यहां से आजाना है अब बैक आने के बाद दोस्तों जिस भी स्वांग पर लेरिक स्टेटस बनाना चाहते है अब दोस्तों यहां पर देखे किसी और रेशियो में अगर आपको बनाना है वीडियो तो यहाँ पर देखें तीन रोट पर आपने क्लिक कर देना है फिर आपको आजाना है इमेज तो अब जिस भी रेशियो में आप बनाना चाते है उसको इंतक रहे रहने देत हैं यहां पर आपको नीचे कि क महतने के बाद यहां पर आपको नीचे आ आ जएक formats लिखा हो गाधा यहां पर आपको नीचे आने के आने के बाद ladoरा प्ली और नीचे एब वाले जाना है यहांपर आपbad यहां प्याना जाने my font पे और यहां से आपने मैंने जो तीन अलग-अलग font दिये हैं उसमें से सबसे पहला वाला जो font है उस वाले font को select करना है ठीक है तो अगर आपको नहीं पता pixel lab में किस तरह किसे font को add कर देता उसका भी मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है आप चाहो कि यहांसे अगर cut रहे हैं तो आपको क्या करना है यहां पे और यहां में रखन दिज़ और सब्सक्राइब जाञाए लुद बीच बटन पर एक बिच में यह हो जाएगा ठीक करो के हो जाएगा तो जैसे कल तो यहां पर लेना है उसके बार दोस्तों यहां पर बीच वाले बटन पर क्लिक कर लेना है तो यहां पर आपने लिखने के बाद और दोसरी आप को अपने में क्लिक कर जाएगा आरे यहां पर अघ्स कि अपर आपने निम्हीं में और क्लिक कर दैठेर highlight वाले बटन में पर तो यहां पर आजाएगा पर दोस्तों यहां पर साईज वाली ne पर यहां से जित्ती भी आप साइज रखना चाते है उतने रख दीजिए फिर राइट के बटन पर क्लिक किजिए और यहां पर आपना जा रिलेटिव पोजिशन पर और इसके पर जाने के बाद बीच वाले बटन पर सिर्फ एक बार क्लिक करेंगे तो यहां पर दो आगे का वड़े वह आपको यहां पर लिख देना है लिखने के बद आपको डन वाले बटन पर क्लिक कर देना है फिर ओके कर लेना है तो यहां पर देखे मैं आपको दीखा रहे है तो तीसरा वाला कौन सा वाला है तो उसको आपने सिलेट कर लेना है तो यहां पर दीखे यह वाला बढ़ा लेंगे इस वाले बटन पर बीच वाला बटन पर एक बार क्लिक करेंगे और यहां पर पहली जो लीडिक करेंगे उसकी एक सिंपल रहेगा ठीकि आपको ज्यादा कुछ नहीं करना रहेगा सिर्फ इस टेक्स वाले आपको इसके पर आपको क्लिक करोगे पर इसको इसको आपको अगया करेंगे इसके पर दो बद क्लिक करोगे पर इसके आगे का जो वर्ड रहेगा वह आप लिखोगे और लिखने के बाद दोस पर प्रोसेश जो किमने पहले वाले में किया वही आपने करना रहेगा अब आपको ज्यादा कुछ भी नहीं करना रहेगा ठीक इसको we करना है तो हम वीडियो को क्रियेट करना होगा ठीक है तो यहां से आपने इमेजिस बनाई है उसको गरेट करने है उसको सेयलेट करने के और आपको सबसे पहले image in background पर आना है और black color का background आपने सबसे पहले यहाँ पर add कर दोड़ा तो यहाँ पर देखे ब्लेक अपर अपने आपने आना है media पर पिक्सल लेप के फोल्डर में और जो भी आपने images create करी जो भी लीरी इसकी जित्ती भी image आपने बनाई है उनर सभी images को चपने यहां पर एड करना है तो मैं यहां पर लिए तिक हो बना, तो नहीं को आपने इमेज़ को दो किया, किया। यहाँ से पले करोगे तो यहां से मेरे लिक स्टार्ट होते हैं तो यहां से यहां की च्रब्ले करने का नवरे कृ करने के देरे खाते हैं और यहां से trim tool left to plate कर देना है इसके बाद दोस्तों इस लेडर पर क्लिक करके रखना है और यहां से देखे जहां पर हमारी जो पहले वाली इमेज है यहां तक आपने लेके आना है ठीक है एक दम पूरे स्टार्ट तक आपको नहीं जाना है तो यहां पर ले आया लाने को प्ल जाने cross and split पर इसके बार आप क्लिक कीजिए तो यहां पर आ जाओगे अब दूस्तों यहां से नीचे स्क्रॉल करोगा तो यहां पर आपको यहवाला effect मिल जाएगा तो इसके बार जाना इसको यहां से install कर लेना है इसके आपका jump back आने के बार इसके पर आपको प्लिक करोग सबी में आपको अलग-अलग देना है तो आपकी status काफी ज़एदा अच्छी दीखेगी तो सबी में अलग-अलग effect दे दिए ठीक एक में यहां पर देखे जाना है और यहां पर इसको थोड़ा सा आगय तक ले जाए ठीक है तो इसको मैं देखिए आपको कितना इतना आगय तक लेके आना है इसके बाद दोस्तों यहां पर आपको सोंग को प्ले कर देना है प्ले करने के बाद आपको सभी इमेजिस जो है लिरिक्स की उसको सोंग के साथ आपने मिला देना है कि मेरी पहली एकदम perfect है और दूसरी भी थोड़ी सी चोटी है तो मैं इसको थोड़ा सा ठोड़ा छोटा दक लेता है तो आप दूसरी यही काम कि आपने कर देना है सभी को जित्नी भी आपने इमेजी से सभी को के साथ मिला देना है उसके बड़ा दा Fullnova सभी में पर ले पर ने इस पहलेवाली बाले इमेज पर देख काहाँ पर आपने रहना है यह जो बीच में यहां पर आप ने एक दम स्थाल आपने क्षिश्हाना हैׁ फॉले पर आपने शुक्त पर ने उसको आपने यहां पर चांवक पर घड़ाने रहने पर पता-बेब्द यहां पर चोंप आपको chroma stick moves यहां पर मिल जाएगा इसको जाना और इंस्टॉल कर लेना है इंस्टॉल करने के दोस्तों यहां पर फिर से देख लिए इस वाले point पर करेना है इसके ओपर क्लिक करना है और इसको पूरी फ्रेम में रखोगे रखने के बद आपने जाने सेटिंग्स पर जाने के देख लिए यहां पर सिर्फ black वाले part में हमने रखना है और इस duplicate को आगे वाले पर ले जाना है तो यह देखे बीच में जो ब्लेक वाला part है वहां पर में इसको रखेंगे और फिर से इसके पर प्लिक करोगे फिर से तीन डॉट पर जाओगे इसका फिर से आप डूप्लिक करेट करोगा इसको को आगे हमें लगा लगा जए यहीं पर लेक करनो गहीं कि कर दियाclass के में आदा autumn यहां खेंगे शोटा कर circuits चोटा क्र देख दो ओके यहां तो इस वाले पार्टिकल्स वीडियो को यहां पर एड़ कर देना है तो इस वाले पर पूरी फ्रेम में इस तरह के से बड़ा कर लिए बड़ा करेंगे यहां से आपने नीचे आ जाना है ब्लेंडिंग और ब्लेंडिंग पर जाके यहां पर इसको आपने स्क्रीन कर लेना है तो इसको आप सक्रीन कर देजिए फिर यहाँ से देखे राट के बटनपर क्लिक किंजई अब इसवले लेइर पर आप्ने फिर से क्लिक कर देंगा है इस Casey Park करें गे यहां पर आपको थीन-डोड कर पोशन पर जाना है और यहां पर इसको सेंट टु बैक करना है थे मिले होगा भी जाते है तो आपको यही फोटय शाती है नहीं के वेट लिग साथ मिल चुका हो गा तो इस वाले फोटो को अपनी फोटो भी अगर It सब्सक्राइब तो इस तरह से एड़ कर लिए एड़ करने के इसको फ्रेम में आपको नीचे आजाना है पहले तो इसको पूरी वीडियो आपको आगे तक ले जाना है जितनी आपकी वीडियो लंबी है बात लंबा कर लेजिए उसके बाद दोस्तों यहां से नीचे आजाए blending के option पे और blending पे जाएके इसको भी आपने screen कर लेना है और screen करने कबड़ इसको जो opacity उसको आपने कम कर लेना ठीक है जितनी भी आपको सही लगती है उतनी आप इसको कम कर लेज़े ठीक है तो मैं इसको कुछ इतना रहतुत और अल्का सा दीकर उतना मैं रखता हूँ दिखाय देता हूँ तो जैसे आप इसको play करोंगे तो आपकी ये वाले वीडियो कुछ इस तरीके से आपकी पूरी complete बन जाएगो ठीक है तो दोस्तों जैसे इस तरीके से आपकी वीडियो पूरी complete बन जाए आपको वीडियो को export कर दाने जैसे एक्सपर्ट करोगे यह वाली वीडियो जो है आपकी केरेटर में सेव हो जाएगे दोस्तों आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आए वागी वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब चार रोगा रहें